है गाइस कैसे हैं आप आई होब कि आप सभी अच्छ होगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउट इनेबल क्यूग बॉल इन ओपो ए सेवंटीनाइन फाइब जी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस बस पहले यहां पर आप देख पा रहा हैं अगर मैं यहां पर कोई हैं करते हैं और इस पर क्लिक किए तो यहां से बैक आ जाते हैं आप यहां परakapर होँ मैं यहां इसके टाइप करना है और इस Q-Ball को कैसे इनेबल करना है इसके लिए आपको सबसे पहले Settings पर जाना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आजाना है और यहाँ पर Additional Settings इस पर आप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको Assistive Ball मिल जाता है इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको Assistive Ball को यहाँ से On कर देना है तो किसी डिवाइस में आपको यह Assistive Ball से मिलती है और किसी डिवाइस में आपको यहाँ पर यहाँ पर क्यूक बाल से मिलती है या फिर किसी डिवाइस में आपको यह Easy Touch नाम से भी मिल जाती है और यहां से अगर आप tap करने से back आते हैं, डवल टब करने से screen chart आता है, touch and hold यहां पर press cut के रखते हैं तो home screen पर आ जाते हैं, तो यह भी आप change कर सकते हैं, जैसे कि डवल टब करने से आप यहां पर phone को lock करना चाते हैं, या फिर डवल टब करने से आपका आप one hand mode enable करना चाहते हैं तो double tap करेंगे तो यहाँ पर आपका यह one hand mode enable हो जाएगा तो आप इसे settings हटा के आपको यह navigation button hide करना होंगे पहले उसके बाद यहाँ से आप one hand mode enable कर पाएंगे लोग कर पाएंगे notification drawer खोल पाएंगे जो भी आप करना चाहते हैं double tap करके वह यहाँ से कर सकते हैं so guys I hope कि आपको यह video पसंद आए होगा video पसंद आए तो please see video like and share जरूप से कर देना तो मिलते हैं next interesting video के साथ